देश का पहला और एकमात्र ऐसा शहर बनने जा रहा है जहां तीन Leopard Safari, एक एक लॉयन, एलिफेंट और टाइगर और बर्ड सफारी होगी। यानी Jaipur बायोडाइवर्सिटी का एक ऐसा अजायब घर बनने जा रहा है जहां पर वन और वन्य जीव संरक्षण देश दुनिया के लिए एक मिसाल बन जाएगा। हमारे वरिष्ठ संवाददाता निर्मल तिवारी ने वन्य जीव विशेषज्ञों से Amagarh को लेकर खास बातचीत की, आप भी सुनिए।
गालव ऋषि की तपोभूमि गलता और उससे जुड़ा ये Amagarh का जंगल इन दिनों पैंथर्स से आबाद है। यहाँ पर लगातार 19-20 लेपर्ड की साइटिंग हो रही है। वन विभाग ने भी यहाँ चार ट्रैक बना दिए, छः सात नए वाटर पॉइंट भी बनाए हैं और जल्दी ही यहाँ सफारी भी शुरू की जानी है। यह अलग बात है कि अभी भी इस सफारी की शुरुआत फाइलों में ही घूमती नज़र आ रही है, लेकिन जिस तरह की उम्मीद है और जिस तरह की इन दिनों वन विभाग के अंदर तैयारियां चल रही हैं, उससे लगता है कि Amagarh जल्द ही राजधानी Jaipur की दूसरी Leopard Safari और कुल चौथी वाइल्ड लाइफ सफारी होगी, क्योंकि नाहरगढ़ के अंदर पहले से लॉयन सफारी कराई जा रही है, कुंडा में हाथी सफारी होती है और झालाना की Leopard Safari तो देश विदेश में इस समय इतनी मशहूर हो चुकी है कि सिटी वाइल्ड लाइफ टूरिज्म का एक नया आयाम स्थापित किया जा रहा है। दिखाने की हम कोशिश करेंगे आपको, ये एक Amagarh Leopard Safari का वो पगमार्क शेप का ये वो वाटर पॉइंट है जिसमें ये चार जो फिंगर्स हैं, इनमें जो लेपर्ड्स के जो कब्स हैं, छोटे लेपर्ड्स के जो बच्चे हैं, वो इधर पानी पी सकते हैं। और ये जो बड़ा जो पगमार्क का जो मेन जो एक फुट है, हाइंड फुट, ये इसमें बड़े लेपर्ड्स यहाँ पानी पी सकते हैं। यहाँ जगह जगह आपको ये देखिए, मैं आपको दिखाने भी कोशिश करूँगा, ये लेपर्ड के कब, यानी कुछ देर पहले ही यहाँ पर लेपर्ड्स के कब आए, उन्होंने यहाँ पानी पिया और लगातार जिस तरह से यहाँ लेपर्ड्स दिख रहे हैं तो निश्चित तौर पर माना जा सकता है कि एक सिटी वाइल्ड लाइफ टूरिज्म के लिए Jaipur एक नया आयाम स्थापित करने जा रहा है। देखिए यहाँ कुछ इस तरह के मेहमान भी मौजूद हैं जिनसे बात करने की कोशिश करेंगे और ये बताएंगे कि क्यों इको टूरिज्म, कोविड ने ऐसे हालात कर दिए। देखिए कि कोविड ने एक बात तो सिखा दी सबको कि उसका एक बैड इंपैक्ट जरूर आएगा, लेकिन उसने एक बात सिखाई कि आपको नेचर की तरफ लौटना पड़ेगा। खुद को सुरक्षित करने के लिए आपको प्रकृति का संरक्षण करना भी जरूरी है और प्रकृति का संरक्षण तब होगा जब इस प्रकृति में जो रहवास करते हैं, चाहे वो इंसान हो चाहे वन्यजीव हो, वो सुरक्षित रहेंगे, संरक्षित रहेंगे। बात करते हैं धीरेन्द्र गोदा जी से। धीरेन्द्र जी, सबसे पहले तो चूंकि जिस तरह से आप लोगों का झालाना में योगदान रहा है, झालाना को एक Leopard Safari तैयार की गई और आज इतनी लोकप्रिय हो गई कि देश विदेश से तमाम जो सेलिब्रिटीज़, बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ हैं, खेल संगत की हस्तियां हैं, तमाम और लोग वहाँ पहुँचते हैं। क्यों, क्या ज़रूरत है सिटी वाइल्ड लाइफ टूरिज्म को क्यों विकसित किया जाना चाहिए और इसका अगर हम बात करें पूरे फ्लोरा और फौना को संरक्षित करने के लिए, कंजर्व करने के लिए, कितना इसमें उसका महत्व है?
देखिए, सबसे पहले तो हम बात करें झालाना की, आपने स्टार्ट झालाना से किया। झालाना Jaipur में एक ऐसी चीज़ वन विभाग ने उसको लेपर्ड संरक्षण के तौर पे ऐसी चीज़ बनाई है कि आज वो वर्ल्ड मैप पे उसका नाम पहुंच चुका है। लेपर्ड संरक्षण में झालाना का बहुत अहम योगदान है और उसको देखते Rajasthan में गवर्नमेंट ने सात प्रोजेक्ट लेपर्ड की घोषणा की थी जो अलग अलग जगह पे बनाए जा रहे हैं और बने भी हैं। जैसे उसमें से एक पार्ट है झालाना जमाई। अब हम Jaipur की बात करें तो Jaipur जल्दी ही Jaipur को जो एक लेपर्ड कैपिटल के तौर पे जाना जाएगा। आप देखिए Jaipur में एक बहुत संरक्षित क्षेत्र था गलता, झालाना के अलावा ये करीबन 16.5 स्क्वायर किलोमीटर का ये जंगल है जहाँ पे काफ़ी पहले से लेपर्ड रह तो रहे थे। ये एक तरह का कॉरिडोर भी है झालाना और नाहरगढ़ और अचरोल के बीच का, गलता में काफ़ी लेपर्ड्स हैं। हम बात करें झालाना के कम से कम सात से आठ लेपर्ड ऐसे हैं जो लगातार यहाँ मूवमेंट करते रहते हैं और वापस गलता में भी वो झालाना में भी दिखाई देते रहते हैं। अब आप देखिए जब ये टूरिज़्म के लिए खोला जाएगा तो यहाँ के लोगों को रोज़गार मिलेगा, पर्यटन या गलता पीठ है यहाँ पे बगल में ही, पर्यटक जो विदेशी पर्यटक बहुत आते हैं तो ऑलरेडी विदेशी पर्यटक यहाँ आ पाएंगे। लेपर्ड साइटिंग के मामले में देश में एक बहुत बड़ी जगह Jaipur को मिलने वाली है, तो Jaipur का नाम इस तौर पे लेपर्ड कैपिटल के तौर पे जाना जाएगा।
लेपर्ड कैपिटल के तौर पर Jaipur का नाम जाना जाएगा। देखिए तमाम तरह की इस तरह की जो बातें, जैसे मैंने पहले भी कहा कोविड के दौर में सामने आ रही थी कि इंसान को अपनी प्रवृत्ति बदलने पड़ेगी और पड़ी है, किस लिए? कि प्रकृति को बचाने के लिए, खुद को बचाने के लिए। सुनील मेहता जी लंबे समय से काम कर रहे हैं, आप प्रख्यात वाइल्ड लाइफर हैं, आप ट्रैवल ट्रेड के भी एक ऐसे मजबूत स्टेक होल्डर हैं जो इस तरह की यूनिट्स भी चलाते हैं जिसमें कि ट्रैवल इंडस्ट्री को भी मजबूती मिले, साथ साथ वाइल्ड लाइफ के लिए आपने जो काम किया। मेहता जी सीधे तौर पर बात करें, Amagarh झालाना में Leopard Safari ऑलरेडी चल रही है, क्या ज़रूरत है कि Amagarh के अंदर भी Leopard Safari शुरू की जाए, और शुरू की जाए तो कहाँ अटकी पड़ी है वो?
देखिए, सबसे पहले जैसे गोदा जी ने आपको बताया कि झालाना से लेकर सरिस्का तक एक हिस्टोरिकल माइग्रेटरी कॉरिडोर था, जो डिस्पर्सिंग लेपर्ड्स थे वो उस कॉरिडोर को यूज़ करके आते जाते थे, जिससे जीन जो जीन पूल है उसकी भी वैरायटी बढ़ती थी। झालाना के आने के बाद एक चीज़ तो निश्चित हुई कि झालाना में आने से लेपर्ड की जनसंख्या बढ़ी है, प्रोटेक्शन मिला है, जनसंख्या बढ़ी है, टूरिस्ट आने के बावजूद जनसंख्या बढ़ी है। दूसरा, सरिस्का जो झालाना के चारों तरफ एनक्रोचमेंट था, उस एनक्रोचमेंट में रुकावट आई है। तीसरी चीज़ है कि आज अमन Amagarh की बात कर रहे हैं, Amagarh और झालाना की जो बात कर रहे हैं अपन, आज झालाना से जो झालाना एक लेपर्ड नर्सरी बन चुकी है, झालाना से जो लेपर्ड निकल रहा है वो Amagarh की तरफ होते हुए, Amagarh उसका फर्स्ट स्टॉप है, जिस माइग्रेटरी कॉरिडोर पे लेपर्ड चलता है उसका Amagarh फर्स्ट स्टॉप है। और ये पहली कड़ी है, पहली कड़ी है जो हम चाहते हैं कि ये पूरा लेपर्ड क्षेत्र विकसित होना चाहिए। झालाना से Amagarh, Amagarh ही नहीं नाहरगढ़, नाहरगढ़ नहीं अचरोल, अचरोल से काली घाटी, काली घाटी से रामगढ़, रामगढ़ से होते हुए सरिस्का तक डेवलप होना चाहिए। अब ये क्यों नहीं हो रहा है, ये एक विचार करने वाली बात है, क्योंकि ये वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के लिए एक बहुत ही अति आवश्यक चीज़ है।
बहुत अच्छा डेवलप हो गया है Amagarh, इसमें लेपर्ड की जनसंख्या भी बहुत अच्छी है और इसमें जो इंक्रोचमेंट मंदिरों द्वारा छोटे छोटे मंदिर बना के और जो कटाई और चराई और जो इंक्रोचमेंट हो रहा था, वो यहाँ पे जैसे ही एक्टिविटी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के टूरिज्म की थोड़ी बहुत चालू होगी तो वो एकदम बंद हो जाएगा। तो ये पूरा फॉरेस्ट प्रोटेक्ट हो जाएगा, एक बायोडाइवर्सिटी प्रोटेक्ट हो जाएगी। अब ये जो विभाग वाले हैं और जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनको सोचना है कि अगर हमें हमारी जो जो जैविक विविधता है उसको बचाना है, अपन को लेपर्ड को बचाना है और ये कॉरिडोर वापस विकसित करना है जिससे कि वाइल्ड लाइफ वापस अपने डेवलप हो सके। और Jaipur आज की तारीख में भी मैं आपको बता सकता हूँ as managing director World Wilderness Congress की, Jaipur आज की तारीख में भी the leopard capital of the world है और इसका टाइटल को हम को रखते हुए हमें अपना पूरा कॉरिडोर डेवलप करना है जिससे कि लेपर्ड की पॉपुलेशन एक संरक्षित हो सके, लेपर्ड बाहर नहीं जाए और जंगल भी बच सके।
देखिए, लेपर्ड्स की संख्या, बढ़ती संख्या संतुलित कर की जा सके, लेपर्ड्स को कंजर्व किया जा सके, इन वनों को संरक्षित किया जा सके और यहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी जिसकी बात हो रही है, जैव विविधता। हमारे साथ धीरज कपूर हैं। धीरज जी ने झालाना पे बहुत काम किया और उन कुछ गिने चुने शख्सों में से आप जो झालाना के तमाम लेपर्ड्स को पहचानते भी हैं, वहाँ आज तक लेपर्ड्स का कितना कुनबा भी रहा। धीरज जी, लेपर्ड्स का बायोडाइवर्सिटी में किस तरह का योगदान है और Amagarh अगर एक नई सफारी के तौर पर शुरू होता है तो उसके क्या फ़ायदे होंगे?
Uh, सबसे पहले मैं Amagarh पे बात करना चाहूँगा क्योंकि अभी हम Amagarh में खड़े हैं। Amagarh एक बहुत इम्पोर्टेंट पीस है जो कॉरिडोर का, जो पूरे झालाना को आप कह लें इस तरफ सरिस्का और दूसरी तरफ अचरोल की साइड तक जोड़ता है। अगर यही अगर जंगल नष्ट हो जाए तो कॉरिडोर बिल्कुल नहीं रहेगा और जो झालाना के जो लेपर्ड्स हैं उनके पास कहीं डिस्पर्स होने की जगह नहीं बचेगी। डिस्पर्सल में जैसे धीरेन्द्र जी ने बताया कि काफ़ी लेपर्ड्स हैं जो हमने मॉनिटर करे हैं और स्टडी करे हैं जो झालाना और Amagarh के बीच में आते जाते रहते हैं। कुछ ऐसे लेपर्ड्स भी पाए गए हैं जो झालाना में पैदा हुए हैं, झालाना में जन्मे हैं और वाया Amagarh, Amagarh के रास्ते से अचरोल तक निकले हैं, उनका भी हमारे पास साइंटिफिक स्टडी है। अब लेपर्ड पूरे बायोडाइवर्सिटी के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है? लेपर्ड को मैं ये बोलूँगा कि एक अम्ब्रेला स्पीशीज़ है। अगर हम लेपर्ड को बचाते हैं तो हम उसके नीचे जितने भी फ्लोरा एंड फौना के वो आते हैं उनके नीचे जितने भी हैं हम उनको बचा पाएंगे। लेपर्ड को बचाने के लिए और कुछ नहीं चाहिए, उसको सिर्फ एक अच्छी प्राकृतिक हमको एरिया देना है जिसमें पूरे फ्लोरा और फौना हो तो लेपर्ड्स अपने आप ही बच सकते हैं। बस ह्यूमन इंटरफेरेंस जैसे पेड़ कटाई और इलीगल ग्रेजिंग वगैरह अगर उससे बचा सकें तो Amagarh इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पे काफ़ी टाइम से ये चीज़ें हो रही थी, तो अगर मॉनिटरिंग रहेगी तो ये चीज़ें बचेंगी और लेपर्ड्स भी और लेपर्ड्स के साथ साथ पूरी फ्लोरा एंड फौना का भी को भी फ़ायदा मिलेगा।
फ्लोरा एंड फौना को भी फ़ायदा मिलेगा। लेपर्ड्स को बचाना इसलिए भी ज़रूरी है कि लेपर्ड्स बचेंगे तो जंगल बचेगा, जंगल बचेगा तो प्रकृति का संरक्षण होगा और प्रकृति का संरक्षण होगा तो लोगों को रोजगार भी मिलेगा। यहाँ जब पर्यटन बढ़ेगा, इको पर्यटन। दिनेश दुरानी जी, आप सरिस्का फाउंडेशन से जुड़े हुए हैं और टाइगर कंजर्वेशन की दिशा में बहुत लंबे समय से आप काम भी कर रहे हैं। दुरानी जी, एक वृहद कल्पना की गई थी कि झालाना जब लेपर्ड रिजर्व बनाया गया तो उससे Amagarh, Amagarh से नाहरगढ़, जमवा रामगढ़, अचरोल से लेकर सरिस्का तक ये एक ऐसा कॉरिडोर बनने जा रहा है। इसके अगर हम सीधे तौर पर ये माने कि इससे एक टूरिज्म बढ़ेगा, टूरिज्म बढ़ेगा तो उसके जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको रोजगार मिलेगा। तो क्या लगता है ये कितना ज़रूरी है और कितना जल्दी इसको विकसित कर दिया जाना चाहिए?
एक्चुअली हम काफ़ी टाइम से इस चीज़ पे काम कर रहे हैं, गवर्नमेंट भी काम कर रही है एंड आप लोग काम कर रहे हैं एंड फर्स्ट इंडिया ने जो मुहिम छेड़ी है उससे देखो सरिस्का में जितने लोग हैं, सरिस्का के पार्क से जितने जुड़े हुए हैं, अड़ोस पड़ोस के लोग हैं, उनको सबको रोज़गार मिल रहा है। जैसे झालाना विकसित हुआ, झालाना के लोगों को रोज़गार मिल रहा है। जितना जितना मैं हमेशा बोलता हूँ, जहाँ जहाँ टूरिज्म है वहाँ जानवर बचे हुए हैं, वहाँ टाइगर बचा हुआ है। एंड इसका सीधा सीधा अपन प्रिजर्वेशन कंजर्वेशन पे जाते हैं। यदि हम लोग लोगों को रोजगार से जोड़ते हैं तो सीधा save tiger, save leopard, save animal and save tree के ऊपर जाता है। इसी का परिणाम है हम जितना हम जितना टूरिज्म विकसित कर रहे हैं वो सारे एरिया अपने आप में सुरक्षित है और वो ही बच पा रहे हैं। आप मैं शुरू से हमें हमेशा ये बोलता आया हूँ, जहाँ जहाँ टूरिज्म है वहाँ वहाँ जानवर बचा हुआ है। आप अपने बड़े बड़े जंगलों के नाम लेते हैं, क्यों लेते हैं? बांधवगढ़, ranthambore, क्योंकि वहाँ टूरिज्म पहले से ही है। टूरिज्म पहले से है तो कुछ भी होता है, चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो, वो सबके नज़र में आ जाता है। इसलिए मैं तो हमेशा इस मुहिम के साथ रहूँगा कि भाई जहाँ जहाँ अपन को टूरिज्म से जोड़ेंगे जंगलों को, वहाँ जंगल सुरक्षित हमेशा रहेंगे।
देखिए, दुरानी जी ने बहुत बड़ी बात कही कि जहाँ जहाँ पर्यटन है वो ही जंगल सुरक्षित है, और ये बात सही भी है। देखिए, इसके दो पहलू हैं। बहुत लोग कहते हैं कि जहाँ ज़्यादा पर्यटन शुरू कर दिया, मानवीय दखल ज़्यादा शुरू हो गया, वहाँ पर बड़ी दिक्कतें आई, वहाँ जंगल नष्ट हो गए। लेकिन यहाँ दूसरा है, जिस तरह के वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन को लेकर, वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन को लेकर जिस तरह से वन विभाग ने काम किया, खासकर झालाना, Amagarh, इन क्षेत्रों में काम हुआ, निश्चित तौर पर पर्यटन ने ही यहाँ के जंगलों को बचाया, पर्यटन ने ही यहाँ के तमाम जो फ्लोरा और फौना है उसको संरक्षित रखा। हमारे साथ एक ऐसे शख्स भी मौजूद हैं, जनेश्वर चौधरी, आप रेंज ऑफिसर हैं झालाना के और ये तमाम जो Amagarh क्षेत्र है आप उसके प्रभारी हैं। किस तरह से Amagarh को विकसित करने, क्या चुनौती थी आपके सामने? एकदम रॉ जंगल था, यहाँ अतिक्रमण भी होते थे, लोग पेड़ कटाई भी कर लेते थे, अपने मवेशी भी चराते थे, तो बड़ी चुनौती थी उन सबको दूर हटाना, अतिक्रमण को दूर करना और यहाँ एक ऐसा टेरेन विकसित करना, ऐसे ट्रैक विकसित करना, और खासकर ये बड़ा खूबसूरत आपने जिस तरह से ये आ, एक आ, कहते हैं ना कि इसको पगमार्क के आकार का आपने वाटर आ, ये बनाया, यहाँ पर वाटर पॉइंट बनाया। तो जनेश्वर जी, किस तरह की चुनौतियाँ थी इसको तैयार करने में?
आ, सर हमारा काम है हैबिटाट इम्प्रूवमेंट का। दो तरह के फॉरेस्ट हैं। एक फॉरेस्ट ऐसा है जो सामान्य फॉरेस्ट होते हैं, जिसमें रिजर्व फॉरेस्ट और प्रोडक्ट फॉरेस्ट की श्रेणी में आते हैं। उसमें लोगों की आवाजाही भी रहती है, लोगों को कुछ अधिकार भी रहते हैं, लोग लकड़ी ले, सूखी लकड़ी भी लेके आते हैं, अपनी मवेशियाँ वगैरह भी चराते हैं। और दूसरा फॉरेस्ट है प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, जो कि वन्यजीवों के लिए रिजर्व होता है, जिसमें वन्यजीवों के लिए उपयुक्त आवास रहता है, उपयुक्त हैबिटाट। तो जैसे झालाना में हमने हैबिटाट इम्प्रूवमेंट का काम शुरू किया 2017-18 में, तो वहाँ पे उस टाइम टाइम पे 20 के करीब लेपर्ड थे, अभी वहाँ पे चवालीस लेपर्ड्स की संख्या है। तो ये साबित करता है कि हैबिटाट इम्प्रूवमेंट के क्या नतीजे आते हैं। तो अब हमको एक ऐसा बढ़ाना है, हम टाइगर रिजर्व के संदर्भ में बात करें तो ये है कोर एरिया। जैसे टाइगर रिजर्व के लिए हम कोर एरिया जो वर्ड यूज़ करते हैं, वो हमको एक कोर एरिया मतलब वो हमारा बढ़ाना था झालाना का। चूँकि झालाना में लेपर्ड्स की संख्या बढ़ रही थी, हमारे लिए एक चैलेंज था, संख्या बढ़ रही थी तो लेपर्ड्स जो हैं जो शहर में और आबादी क्षेत्र में आ रहे थे। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, चूँकि Amagarh जो है वो झालाना के बिल्कुल लगते हुए था और प्राकृतिक रूप से और भौगोलिक दृष्टि से लगभग एक जैसा जंगल है, तो जो चीज़ें झालाना में हो सकती थी वो चीज़ें Amagarh में भी हो सकती हैं। तो इस इस चैलेंज को हमने जो है सॉल्व करने के लिए, समस्या का समाधान करने के लिए हमने Amagarh जंगल जो है उसको चुना और वहाँ पे हम लोग अभी हैबिटाट इम्प्रूवमेंट के कार्य करा रहे हैं। जैसे कि वन्यजीवों के लिए पहले तो उपयुक्त सुरक्षा का माहौल मिले, उसके पश्चात उनके लिए पीने के लिए पानी उपलब्ध हो। Amagarh के संदर्भ में अगर हम बात करें, जब हमने कार्य शुरू नहीं करे थे तो यहाँ पे पहले अंदर जंगल में वाटर पॉइंट्स नहीं थे। वाटर पॉइंट्स थे तो मंदिरों के आसपास वाटर पॉइंट्स थे, तो उसके कारण जो एनिमल का मूवमेंट था, लेपर्ड जो हैं वो आबादी क्षेत्र या मंदिरों के आसपास ज़्यादा आते थे। तो हमको, हमने यहाँ पे हैबिटाट इम्प्रूवमेंट के तहत वाटर पॉइंट्स बनाए। उसके बाद जो है अब हम लोग ग्रासलैंड डेवलपमेंट का हमने कार्य शुरू कर दिया है। ये एक इकोलॉजिकल सिस्टम होता है कि पहले किसी जंगल में उपयुक्त ग्रास हो, पानी की उपयुक्त व्यवस्था हो, ग्रास होगी तो हर्बीवोरस होंगे और हर्बीवोरस होंगे तो फिर कार्निवोरस होंगे, तो ये एक उपयुक्त माहौल बनेगा।
जी।
तो इसलिए हमने यहाँ पे वाटर पॉइंट्स के और मॉनिटरिंग के लिए हमने ट्रैक्स बनाए। पहले यहाँ अंदर आने के लिए ट्रैक्स ही नहीं थे, तो मॉनिटरिंग के लिए हम लोगों ने ट्रैक बनाए।
कैमरा ट्रैप्स की क्या स्थिति है?
कैमरा ट्रैप हमने शुरू से ही कैमरा ट्रैप लगाना यहाँ पे शुरू कर दिया था। तो कैमरा ट्रैप में जो है नियमित लेपर्ड्स के मूवमेंट आ रहा है। पहले जो शुरुआत में लेपर्ड्स का मूवमेंट मंदिरों के आसपास आता था, अब चूँकि तीन चार महीने हो चुके हैं, हम हमारे द्वारा यहाँ पे वाटर पॉइंट बना दिए गए हैं, तो अब जो है जंगल की तरफ भी आ रहा है। और कुछ नए इस दौरान कुछ दो लेपर्ड्स ऐसे भी हैं कि जो सुमेल एरिया में रहते थे, जो अब इस एरिया में आके जो है उन्होंने अपना आवास बना लिया है।
देखिए, इसका फ़ायदा ये हुआ हैबिटाट इम्प्रूवमेंट का कि जो दूसरे क्षेत्रों के जो लेपर्ड्स थे वो भी इस जंगल की तरफ आकर्षित होने लगे। यहाँ अच्छा एक प्रे तैयार हुआ उनके लिए, अच्छे वाटर पॉइंट्स यहाँ पर तैयार हैं। वाटर पॉइंट्स तैयार हैं तो निश्चित तौर पर जो वन्य जीव है उसको मंदिर या ऐसे आबादी में नहीं जाना पड़ता पानी के लिए, दाने खाने के लिए। तो निश्चित तौर पर एक बड़ी अच्छी स्थिति बनी है। गोदा जी, एक बार आपसे और पूछना चाहूँगा, अब चूंकि Amagarh तैयार होने जा रहा है, जल्दी Leopard Safari भी यहाँ शुरू होगी, यहाँ का प्रेबेस अभी क्या स्थिति है और क्या उसमें और गुंजाइश है उसको ठीक करने की?
बिल्कुल देखिए, झालाना की तरह गलता में भी प्रेबेस है, यहाँ पिकॉक्स हैं, नीलगाय हैं, स्क्वायरल्स हैं, खरगोश हैं। हमने देखा है कि जिस तरह झालाना में मैक्सिमम पॉप जो प्रेबेस रहा है, लेपर्ड की जो डिपेंडेंसी रही है वो ज़्यादातर तो पिकॉक्स पे रही है, खरगोश, और कभी-कभी हम हमें देखने में आता है बहुत देर तक गिलहरी को भी चेज़ करता रहता है लेपर्ड, और फिर बड़ा प्रे कभी मिल जाए जैसे नीलगाय। तो अभी चीतल चीतल जो डियर्स हैं घना से लाने की बात हो रही है, तो जल्दी हो सकता है कि जैसे और टाइगर रिजर्व में चीतल भेजे जा रहे हैं वो यहाँ भी भेजे जाएँ। वन विभाग इस पर प्रयास कर रहा है। और देखिए अब Amagarh जैसे Jaipur I think देश का ऐसा पहला शहर होगा बड़ा जहाँ दो दो लेपर्ड रिजर्व मिल जाएंगे शहर को, और लेपर्ड कंजर्वेशन में ही अपना वैसे ही झालाना को लेकर बहुत अहम योगदान निभा रहा है। जिस तरह वन विभाग की हम बात करें, वन विभाग में चाहे हॉफ ले लीजिए, चाहे सी डब्ल्यू एल डब्ल्यू और उनसे लेकर रेंजर और फ्रंटलाइन स्टाफ तक जिस तरह से संरक्षण के काम में जुटा हुआ है, उनको बहुत बहुत साधुवाद उस बात के लिए।
जी सुनील जी, गोदा जी ने बड़ी अच्छी बात कही कि प्रे के लिए चीतल भी लाने की बात है, लेकिन अब चूंकि बहुत जल्दी शुरू होने वाला है, उन्नीस बीस लेपर्ड्स के यहाँ लगातार साइटिंग भी होती है, प्रे बेस बढ़ाना कितना इंपॉर्टेंट है, कोई सुझाव इसको लेकर के आपका? दूसरा, अब चूंकि Amagarh अगर तैयार हो जाता है तो इको टूरिज्म के तौर पर एक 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 नई नज़ीर पूरे देश में और देश दुनिया के सामने आएगी कि हाँ, एक ऐसा शहर जिसके बीचों बीच चार सफारी हो रही हैं, दो लेपर्ड, एक लॉयन, एक हाथी। तो क्या लगता है कि अभी और गुंजाइश है इस दिशा में काम करने की, और ये जो नज़ीर हम दे रहे हैं इसके इम्पैक्ट किस तरह के इको टूरिज्म को लेकर के आगे आएंगे?
देखिए, पहली बात जो आपने कही कि प्रे बेस, प्रे बेस कुछ तक हद तक तो है यहाँ पर, जब भी लेपर्ड सर्वाइव कर रहे हैं और लेपर्ड बढ़ रहे हैं यहाँ पर। दूसरी बात, प्रे बेस लाने की गुंजाइश है, क्योंकि हम नहीं चाहते कि लेपर्ड यहाँ पर अगर जैसे स्पॉटेड डियर है, मैंने जो वन विभाग के आला अधिकारी उनसे बात करी, उन्होंने कहा भी था कि हम करीब पचास सौ स्पॉटेड डियर यहाँ पे लाके छोड़ेंगे। प्रे बेस से आने से क्या होगा कि जो लेपर्ड बाहर जा रहा है, अभी बस्ती में जा रहा है, शहर की तरफ जा रहा है, वो यहाँ रुकेगा, पानी की व्यवस्था हो गई। और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो काम कर रहा है इसमें तो I think दुनिया में ऐसा कोई जगह नहीं है जिसमें यहाँ पे लेपर्ड को लेके, कंजर्वेशन को लेके कोई वन विभाग इतना समर्पित है। बहुत अच्छा काम हो रहा है। दूसरा, ये मैं हमेशा कहता हूँ कि जो Amagarh गलता सेंचुरी है, ये झालाना से निकले हुए लेपर्ड का फर्स्ट स्टॉप है। ये पूरी जो श्रृंखला बनाना चाहते हैं, जो यहाँ से लेके सरिस्का तक की, जो पुराना एग्जिस्टिंग हिस्टोरिकल जो कॉरिडोर, माइग्रेटरी कॉरिडोर था, उसका ये पहला पहली कड़ी है। तो ये बहुत अहम है, इसको इसको सुरक्षित करना बहुत अहम है, क्योंकि लेपर्ड जो शहर की तरफ Jaipur में जा रहे हैं वो शहर की तरफ जाके यहाँ आएंगे, क्योंकि उनको एक आइडियल होम मिलेगा, उनको एक प्रेबेस मिलेगा, उनको एक रहने की आवास की सुविधा मिलेगी। उसके बाद इको टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू, Jaipur एक, आप जानते हैं कि tourism point of view already it is a बहुत इस्टेब्लिश्ड एक डेस्टिनेशन है, पर इको टूरिज्म को लेके Jaipur दुनिया में Leopard Safari को, लेपर्ड टूरिज्म को लेके एक अहम स्थान ऑलरेडी पा चुका और, और, और ऊंचा चले जाएगा। तो मैं ये समझता हूँ कि ये इको टूरिज्म के हिसाब से आगे जो बढ़ते हुए हम जो एक एक करके बनाते जाएंगे, तो Jaipur already established as the leopard capital of the world, पर जैसे हम आगे बढ़ेंगे उसका और जिसका हमें प्रे बेस डेवलप करना है, वाटर बॉडीज अंदर क्रिएट करनी है, जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ऑलरेडी कर रहा है, उसे Jaipur का नाम स्थापित होगा, टूरिज्म को जो बूस्ट मिलेगा या लोकल एम्प्लॉयमेंट जो जनरेट होगा।
एक छोटा सा सवाल और अंतिम सवाल, देखिए क्योंकि चर्चा तो इतनी की जा सकती है Amagarh और तमाम जिस तरह के काम हुए हैं झालाना में, विल्डरनेस कांग्रेस का आयोजन आप करना यहाँ चाहते थे लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोविड आ गया, नहीं हुआ। क्या लेपर्ड कंजर्वेशन को लेकर सेपरेट कोई प्रोग्राम आप उसकी योजना बना रहे हैं? नहीं बना रहे तो क्या ऐसी योजना बनाएंगे जिसमें सिर्फ लेपर्ड कंजर्वेशन की बात हो?
बिल्कुल, ये लेपर्ड कंजर्वेशन और Jaipur दोनों एक सिनोनिम हो गया, एक ही चीज़ हो गई। हम लेपर्ड की बात करते हैं तो Jaipur का नाम फट से निकल के आता है, तो ये होना चाहिए। मैं दूसरा मेरा एक प्रपोजल है जो मैंने लिख के सरकार को भी दिया है कि एक लेपर्ड कंजर्वेशन अथॉरिटी बननी चाहिए Jaipur में, सिर्फ डेडिकेटेड टुवर्ड्स लेपर्ड कंजर्वेशन। और बिल्कुल एक दुनिया के सभी लोग जो वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशनिस्ट हैं और जो एनवायरनमेंट स्पेशलिस्ट हैं, उनको Jaipur में मिलना चाहिए, चाहे वर्ल्ड विल्डरनेस कांग्रेस के बैनर के तले मिले हम लोग, चाहे Rajasthan सरकार के बैनर के तले मिले, पर सबको मिलना चाहिए और यहाँ पे आके उनको देखना चाहिए कि कैसे लेपर्ड कंजर्वेशन का काम हो रहा है और इस चीज़ को और कैसे देश के और अन्य भाषा भागों में इसको दे सकते हैं और दुनिया इसके क्या सीख के जाएगी। ये वाकई में जो यहाँ पे जो काम हो रहा है लेपर्ड कंजर्वेशन को लेके, ये एक दुनिया के लिए मिसाल है। और ये मिसाल ऐसी है कि इससे जो टूरिज्म को बूस्ट मिलेगा, कंजर्वेशन को बूस्ट मिलेगा, बायोडाइवर्सिटी बनी रहेगी और एक देश का नाम हो जाएगा, Jaipur का नाम होगा इस leopard capital of the world.
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ये वो तमाम लोग हैं जिन्होंने वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के क्षेत्र में लंबे समय से जो काम कर रहे हैं और एक ऐसे पैशनिस्ट हैं जो वन और वन्यजीव संरक्षण को लेकर के तमाम वो काम करते रहे हैं, करना चाहते हैं और आगे भी इस तरह, जिस तरह से अभी सुनील जी ने भी कहा कि एक लेपर्ड कंजर्वेशन अथॉरिटी बननी चाहिए, निश्चित तौर पर बननी चाहिए क्योंकि एक नज़ीर बन गया है Jaipur. City wild life tourism की बात करें या लेपर्ड कंजर्वेशन की, तो पूरी देश दुनिया के सामने मिसाल है कि कैसे हम शहर के बीचों बीच इको टूरिज्म साइट के तौर पर जंगलों को, वहाँ के उसके फ्लोरा, उसके फोना को संरक्षित रख सकते हैं। वन्य जीव संरक्षण की दिशा में जितने भी काम हुए हैं, निश्चित तौर पर वो एक सबक है कि जिस तरह से वेटलैंड, माफ़ कीजिए, जिस तरह से एक ग्रासलैंड विकसित की गई झालाना के अंदर, जिस तरह से Amagarh में ग्रासलैंड विकसित करने की बात की जा रही है, तो निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि बहुत ज़बरदस्त काम वन और वन्यजीव संरक्षण को लेकर खासकर Jaipur में हो रहा है। और उम्मीद, उम्मीद की जानी चाहिए कि अब जल्दी ही जितने भी जो सरकार के जो इस तरह के हुक्मरान हैं जो इससे संबंधित है वन विभाग से, और वो इस तरह की अथॉरिटी है जिनके पास ये पावर है कि हाँ वो जल्द से जल्द इस दिशा में काम शुरू करें। तो उम्मीद यही की जानी चाहिए कि जल्द से जल्द Amagarh के में एक Leopard Safari शुरू होगी। इसका जो टेरेन आप देख सकते हैं, इसका जो तमाम यहाँ के जो पेड़ पौधे, आप, आप यहाँ का जो प्रकृति संरक्षण का जो काम हुआ देख सकते हैं। तो निश्चित तौर पर यहाँ जितनी जल्दी Leopard Safari शुरू होगी उतना ही जल्दी एक वाइल्ड लाइफ टूरिज्म के क्षेत्र में Jaipur का और नाम होगा, लोगों को रोजगार मिलेगा और लेपर्ड कंजर्वेशन की दिशा में Jaipur एक मिसाल बन जाएगा। कैमरा पर्सन नरेंद्र के साथ Nirmal Tiwari, first India news, Jaipur.